अस्सलाम वालेकुम, welcome to instant and classic cooking. आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ pull me up barbie cake को मैं बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स के साथ without Barbie mould pressure cooker में बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम इस तरह का ओवल शेप बाउल ले लेंगे जिसको हम उल्टा करने पे ये बारबी के गाउन की तरह लगे। तो इसको हम पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। थोड़ा सा मैं इसके अंदर टू ड्रॉप्स ऑयल डालूंगी और ब्रश से इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा सा मैदा भी डस्ट कर लेंगे ताकि cake इजीली डिमोल्ड हो जाए। इसके साइड्स भी अच्छे से मैदे से कवर कर लें। चलिए अब हम इसको साइड में कर देते हैं। अब मैं यहाँ ले रही हूँ थ्री एग वाइट्स और इसके एग यॉक मैंने यहाँ निकाल लिया है। इसको साइड में रखेंगे। इसको हम इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे ऑलमोस्ट थ्री टू फोर मिनट्स तक। आप इसको हैंड विस्कर से भी बीट कर सकते हैं, जस्ट थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा उसमें। जैसे ये फ्लफ़ी होना स्टार्ट करेगा हम इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ ऑलमोस्ट वन कप शुगर का इस्तेमाल करूँगी। शुगर पाउडर होनी चाहिए, अच्छे से आप उसको ग्राइंड कर लें एकदम पाउडर। तो थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएंगे और बीट करेंगे। इसको आप ओवर बीट ना करें, जस्ट फ्लफ़ी होने तक ही बीट करें, ऑलमोस्ट फोर मिनट्स। देखिए यहाँ एक फ्लफ़ी हो चुका है। चलिए अब हम इसको साइड में कर देंगे। अब हम एग यॉक का बाउल लेंगे और इसको थोड़ा सा विस्क कर लेंगे विस्कर से। देखिए ये स्मूथ हो गया है। चलिए अब हम इसको एग वाइट में ऐड कर लेंगे। और अब हम एक स्पून लेकर इसको बहुत ही एहतियात से स्लोली एग वाइट में मिक्स कर लेंगे। बहुत ही स्लो मिक्स करें, नहीं तो जब अगर आप इस पे ज़्यादा प्रेशर करके स्पीड से मिक्स करेंगे तो cake थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। तो इसके साथ बहुत ही नरमी से पेश आएँ। चलिए ये भी मिक्स हो चुका है, इसको साइड में कर देंगे। अब मैं एक बाउल लूँगी बड़ा सा और इसके अंदर ऐड करेंगे मैदा वन कप। मैंने इसको अच्छी तरह से छान लिया है, छान कर ही आप यूज़ करें। और इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून बेकिंग पाउडर।
One tablespoon vinegar, one fourth cup oil, cooking oil, one teaspoon pineapple essence, ये हुआ हाफ टी स्पून और एक थोड़ा सा ये हुआ वन टीस्पून। तो अब हम नेक्स्ट ऐड करेंगे एग का बैटर जिसको हमने बीट कर लिया था, इसको भी ऐड कर देंगे। चलिए अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को स्लोली एहतियात से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़े भी लम्स नहीं होनी चाहिए। इस तरह से आप लम्स ख़त्म होने तक मिक्स कर लें। देखिए यहाँ ये बैटर रेडी है। चलिए अब हम इस बाउल में इसको डाल लेंगे। इस बैटर का हम थ्री फोर्थ बैटर इस बाउल में डालेंगे और थोड़ा सा बैटर रोक कर हम दूसरे मोल्ड में डालेंगे जिसको हम बारबी के बेस में यूज़ करेंगे। मैं आपको आगे बताऊंगी। इसको इस तरह से टैप करेंगे और अब हम इसको प्रेशर कुकर में बेक करेंगे। इस तरह से एक बीच नीचे आप स्टैंड रख लें और इसको इसके अंदर रख कर लिड से कवर करके टेन मिनट्स तक बेक करेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो देखें यहाँ ये बेक हो चुका है, ऑलमोस्ट टेन मिनट्स हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये अच्छे से राइस भी हो चुका है। चलिए अब मैं आपको एक स्टिक से इंसर्ट करके बताऊंगी। देखें अच्छी तरह से कुक हो चुका है, एकदम ड्राई है। तो चलिए इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम ड्रीम विप से व्हिपिंग क्रीम बनाएंगे। तो इसमें फोर सैशे होते हैं। एक सैशे के लिए हाफ कप दूध यूज़ होता है। तो मैं इसमें फर्स्ट थ्री सैशेस इसमें डालकर वाइट कलर की क्रीम बनाऊंगी और एक सैशे से लाइट ब्लू कलर की क्रीम बनाएंगे। देखिए मैंने यहाँ तीन सैशे भी डाल लिए हैं। चलिए अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दूध। वन कप दूध है ये। तीन सैशे के लिए वन एंड हाफ कप दूध यूज़ होगा और हाफ कप दूध थोड़ा सा बीट करते वक्त हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। देखिए मैंने वन एंड हाफ कप दूध यूज़ कर लिया है। अब हम इसको फोर मिनट्स तक फ्लफ़ी होने तक बीट करेंगे। इसमें हमको शुगर ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ना ही एसेंस डालने की, क्योंकि इसमें ऑलरेडी सब कुछ ऐड होता है। यहाँ क्रीम थिक हो चुकी है, एकदम फ्लफ़ी, देखें। तो चलिए हम इसको भी साइड में कर देंगे। अब मैंने जो एक सैशे रखा था उसकी हम इस तरह से रनी क्रीम रेडी करेंगे, I mean not too thick. तो इसमें ऐड करेंगे टू ड्रॉप्स पाइनएप्पल एसेंस और थोड़ा सा कलर। अगर मैं वन ड्रॉप भी डालूं तो बहुत ज़्यादा कलर हो जाएगा, तो इसीलिए मैं इस तरह से स्टिक से थोड़ा सा लेकर ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे लाइट कलर चाहिए। तो देखें इसको भी साइड में कर देंगे। अब हम cake को डीमोल्ड करके लेयर्स में कट कर लेंगे।
अच्छा, एक चीज़ मुझे ये बतानी थी, यहाँ मैंने व्हिपिंग क्रीम रेडी करते वक्त नीचे आइस बोल नहीं रखा है क्योंकि यहाँ टेम्परेचर बहुत ही डाउन है। अगर आपके पास टेम्परेचर अबव 25 डिग्री है तो आप आइसिंग बोल को नीचे रखें और जिसमें आप क्रीम बना रहे हो उसको भी अच्छी तरह से चिल करके बनाएं, इजीली बन जाएगी। देखिए, मैंने cake को यहाँ कट कर लिया है 3 लेयर्स में। जो हमने 1/4 बैटर बचाया था उसको मैंने दूसरे बेकिंग पैन में बेक किया है। देखिए, ये साइज़ का सेम यही साइज़ का होना चाहिए, तो ये भी रेडी है। इसको भी हम 2 लेयर्स में कट कर लेंगे। चलिए, एक लेयर को अब हम cake की प्लेट पर रखेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे sugar water. Half cup water में मैंने 1 टेबलस्पून शुगर ऐड किया है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो थोड़ा सा शुगर बढ़ा लें। तो अब हम इसके ऊपर फ्रोस्टिंग करेंगे। इस तरह से क्रीम लगाकर इसको स्प्रेड करेंगे और दूसरी लेयर रखेंगे। सेम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे। अगर आपको क्रीम बहुत ज़्यादा पसंद हो तो थिक लेयर्स लगा लें क्रीम के। सेम इसी प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे। जब आप इसके लेयर्स रख रहे हैं तो एकदम प्रॉपर सेंटर में रखें, नहीं तो फिर ये टेढ़ा हो जाएगा। देखिए, लास्ट लेयर अब मैं रख रही हूँ और अब हम इसको इस तरह से क्रीम लगा देंगे। अब मैं एक स्टिक लूँगी सेम इसी के साइज़ की, इस तरह से मेजर करके इसको तोड़ लें और अब हम इसके सेंटर में से इसको इस तरह इंसर्ट कर देंगे। इससे क्या होगा कि ये cake को बैलेंस देगा, आई I mean mean, ये मूव नहीं होगा cake. अब हम इसकी सराउंडिंग्स में पूरी आइसिंग कर लेंगे। जिस तरह से बारबी डॉल का गाउन होता है उसको आप माइंड में रखकर इसकी आइसिंग करें। देखिए, मैंने इसको रेडी कर लिया है। चलिए अब हम इसके बॉटम में इस तरह से डिज़ाइन दे देंगे। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है ये। सेम यही लेयर को मैं थोड़ा सा नीचे भी कंटिन्यू करूँगी। देखिए, रेडी हो चुका है। मेरे पास एक बारबी स्टिकर था तो मैंने उसको इस तरह से पीछे से स्टिक्स लगा लिए हैं। अब हम इसको सेम इसके एग्जैक्ट मेजर करके इसकी स्टिक को इसके सेंटर में इंसर्ट कर देंगे। ये pull me up Barbie cake है तो इसके लिए हम एक शीट लेकर इसको टेप कर लेंगे। देखिए, यहाँ मैंने एक शीट को इस तरह से टेप कर लिया है। सेम एग्जैक्ट मेजरमेंट लेकर आप इसको टेप करें और इसको इस तरह से इसके अंदर एहतियात से इंसर्ट करके इसमें हम जो हमने लिक्विडी रनी क्रीम बनाई थी उसको इसके अंदर डाल लेंगे।
और अब सबसे स्पेशल मोमेंट, इसको शीट को हम पुल अप करेंगे, इसीलिए इसका नाम pull me upcake है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है जब इसको पुल अप करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलें। इसी से ही आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलेगी। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चलिए इंशाल्लाह फिर एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.